Zaika India ka YouTube channel पर आपका स्वागत है। आज हम आपके साथ शेयर करेंगे restaurant style cheesy chicken masala की रेसिपी। इसे बनाना बहुत ही आसान है और बहुत ही शानदार डिश बनकर तैयार होती है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो इस डिश को बनाने के लिए सबसे पहले हम एक पैन में तीन टेबलस्पून तेल गरम कर लेंगे। तेल गरम होने के बाद इसमें ऐड कर देंगे मीडियम साइज़ की तीन प्याज। तो प्याज को हमने इस तरह से रफली चॉप कर लिया है। तो एक मिनट तक हमने प्याज को तेल में फ्राई कर लिया है और इस स्टेज पर हम इसमें टमाटर ऐड करेंगे। तो हमने यहाँ पर दो मीडियम साइज़ के टमाटर लिए हैं, इनको भी हमने रफली चॉप कर लिया है। साथ ही में हम इसमें ऐड करेंगे दस बादाम और दस काजू। और इन्हें तेल में तब तक फ्राई करेंगे जब तक प्याज और टमाटर थोड़े सॉफ्ट ना हो जाए। गैस की फ्लेम को हाई रखेंगे। तो हाई फ्लेम पर प्याज और टमाटर के सॉफ्ट होने तक हमने इसे फ्राई कर लिया है। अब हम इसको तेल में से निकाल लेंगे। तो इसे तेल में से निकालने के बाद रूम टेम्परेचर पर अच्छे से ठंडा कर लेंगे और इसका पेस्ट बना लेंगे। तो इसी पैन में हमने प्याज और टमाटर को फ्राई करके निकाला है। तेल ऑलरेडी गर्म है और इस स्टेज पर हम इसमें तीन टेबलस्पून तेल और ऐड कर देंगे। तेल गर्म होने के बाद हम इसमें ऐड कर देंगे खड़े मसाले। तो खड़े मसालों में हमने यहाँ पर लिया है एक टीस्पून जीरा, दस काली मिर्च, एक बादियान का फूल, एक बड़ी इलायची, दो छोटी इलायची और एक दालचीनी। खड़े मसालों को तेल में सोटे करने के बाद हम इसमें chicken ऐड कर देंगे। तो हमने यहाँ पर 600 ग्राम बोनलेस chicken लिया है और chicken ऐड करने के साथ ही हम इसमें स्वाद अनुसार नमक ऐड कर देंगे। हमने एक टीस्पून नमक ऐड कर दिया। इसे अच्छे से मिला लेंगे और chicken को तेल में कुछ देर तक फ्राई करेंगे। तो हमने chicken को तेल में मीडियम फ्लेम पर 10 मिनट तक फ्राई कर लिया है। आप देख सकते हैं कि इसका कलर थोड़ा चेंज होने लगा है और इसमें से अच्छा खासा पानी भी रिलीज़ होने लगा है। तो इस स्टेज पर हम इसमें एक टीस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड कर देंगे। अदरक लहसुन का कच्चापन दूर होने तक इसे हम एक मिनट के लिए भून लेंगे और फिर इसमें ऐड करेंगे कुछ सूखे मसाले। तो सूखे मसालों में हमने यहाँ पर ली है एक टीस्पून कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, हाफ़ टी स्पून काली मिर्च पाउडर, एक टीस्पून लाल मिर्च पाउडर, एक टीस्पून धनिया पाउडर और हाफ़ टी स्पून हल्दी पाउडर।
तो ग्रेवी को बढ़िया सा कलर देने के लिए हमने इसमें कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर ऐड किया है। अगर आपके पास ये अवेलेबल ना हो तो आप इसे स्किप कर दें। तो सारे मसालों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और मसालों का कच्चापन दूर होने तक हम इनको लो फ्लेम पर दो से तीन मिनट के लिए chicken के साथ खुले में भून लेंगे। तो मसालों का कच्चापन दूर होने तक हमने इसे लो फ्लेम पर तीन से चार मिनट के लिए भून लिया है। अब हमने जो प्याज, टमाटर, काजू और बादाम का पेस्ट बनाकर रखा है वो इसमें ऐड कर देंगे। मिक्सी जार को खंगाल कर इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे और अच्छे से मिला लेंगे। तो अब हम इसे कवर कर देंगे और लो फ्लेम पर पकने देंगे। बीच बीच में इसे चेक ज़रूर कर लेंगे क्योंकि हमने इसमें काजू ऐड किए हैं। अगर इसे चेक नहीं किया तो इसमें नीचे दाग भी लग सकता है। तो यहाँ पर लो फ्लेम पर chicken को पकते हुए 20 मिनट हो चुकी है। आप देख सकते हैं कि इसकी भुनाई अच्छे से हो चुकी है और इसमें से तेल रिलीज़ होने लगा है। तो एक बार इसे चला लेंगे और इस स्टेज पर हम इसमें ग्रेवी के लिए पानी ऐड करेंगे। तो ग्रेवी आप कितनी गाढ़ी या पतली रखना चाहते हैं उस हिसाब से पानी ऐड कर दें। तो एक कप पानी ऐड करके हमने इसे अच्छे से मिला लिया। तो ग्रेवी का पानी ऐड करने के बाद जब इस तरह से इसमें एक उबाल आने लगे तब हम इसमें चीज़ की स्लाइसेस ऐड कर देंगे। अगर आपको चीज़ का फ्लेवर थोड़ा ज़्यादा पसंद हो तो आप इसकी क्वांटिटी बढ़ा दें। हमने तीन स्लाइसेस ऐड कर दी और अब हम इसे कवर कर देंगे। एक मिनट के बाद इसे खोल लेंगे। तो आपने देखा कि चीज़ अच्छे से मेल्ट हो चुकी है। इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अगर आपके पास चीज़ स्लाइसेस अवेलेबल ना हो तो आप इसमें चीज़ क्यूब्स को ग्रेट करके भी ऐड कर सकते हैं। तो यहाँ पर हमारा Cheesy chicken masala बनकर बिल्कुल तैयार है। अब हम गैस की फ्लेम को ऑफ़ कर देंगे और इसमें एक टीस्पून भुनी हुई कसूरी मेथी और एक चौथाई टीस्पून गरम मसाला ऐड करके मिला लेंगे। आप यहाँ पर गार्निशिंग के लिए थोड़ा सा हरा धनिया भी ऐड कर सकते हैं। ये देखिए, बना है ना बिल्कुल restaurant style cheesy chicken masala. तो देखा आपने कितनी आसान है इसकी रेसिपी। आप जब इस रेसिपी को अपने घर पर ट्राई करेंगे तो कमेंट बॉक्स में हमारे साथ अपने एक्सपीरियंस ज़रूर से शेयर कीजिएगा। और इस chicken gravy को और भी चीज़ी बनाने के लिए सर्व करने के बाद हम इस पर थोड़ी सी चीज़ और ग्रेट कर देंगे। आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो लाइक, शेयर और कमेंट करें। चैनल पर नए हैं तो मेरी आपसे हम्बल रिक्वेस्ट है कि ऐसी ही आसान, सिंपल और यूनिक रेसिपीज़ के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबाएँ। फिर मिलेंगे Zaika India Ka यूट्यूब चैनल पर एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए गुड बाय।